पांचाल नरेश द्रुपद अपनी पुत्री द्रौपदी की विवाह हेतु स्वयंवर का आयोजन किया था, जिसमें देश देश के राजागण पधारे थे, अनेक महारथी पधारे थे। भगवान कृष्ण और बलराम भी आए थे। जरासंध से लेकर कौरव परिवार भी आया था। और तभी ब्राह्मण वेश में पांच ब्राह्मण आकर के खड़े हो जाते हैं और द्रुपद की ओर से उनका पुत्र धृष्टद्युम्न स्वयंवर की घोषणा करते हुए कहता है, देश देश से आए हुए क्षत्रिय राजाओं, आप सभी का सहृदय स्वागत है, अभिनंदन है। आज मेरी बहन का स्वयंवर है। शर्त ये है, ऊपर थाली में मछली चक्कर लगा रही है और नीचे उसका प्रतिबिंब थाली में तेल में वो दिखाई पड़ रहा है। तो नीचे की थाली में देख करके ऊपर मत्स्य भेद करना है। तीर ऐसा लगना चाहिए कि मछली की आंख में लगे। जो वीर ऐसा कर पाएगा, मेरी बहन उसी का वर्ण करेगी और उसी के साथ मेरी बहन का विवाह हुआ होगा। इतना सुनते ही राजागण आने लगे। सबसे पहले duryodhana उठा और बलराम जी धीरे से भगवान के कान में कहते हैं कि जरा इसकी आन बान शान तो देखो, कैसा तुनक के चल रहा है। भगवान की मुस्कुराहट फूट पड़ी। उन्होंने कहा, दाऊ जी देखते रहिए क्या होता है। और दाऊ ये भी शंका प्रदर्शित करते हैं कि ये जो पांच ब्राह्मण आए हैं, ये कैसो तुमसे प्रणाम किए, तुम जानते हो इन्हें? धीरे से उन्होंने बताया कि पांचों पांडव हैं। पर बलराम जी ने कहा कि नहीं, वो तो लाक्षागृह में जल के भस्म हो गए थे। भगवान फिर मुस्करा दिए, दाऊ जी शांत रहिए।
दुर्योधन धनुष के पास जाता है और अपनी पूरी शक्ति लगा करके धनुष को उठाने का प्रयास करता है, पर विफल। ऐसा लगता था जैसे धरती माँ ने अपनी पूरी शक्ति लगा करके धनुष को जकड़ लिया हो। बिलबिला करके धनुष उठा न पाने के कारण दुर्योधन क्रोध और चिंता से डूबा हुआ आकर के अपने आसन पर बैठ गया। क्रमशः धीरे धीरे अन्य वीर भी आने लगे और जब काफ़ी लोग चले गए, सबको निराशा होने लगी, किसी से धनुष नहीं उठ रहा है। दुर्योधन के बगल में बैठा हुआ शकुनी बोला, भांजे, क्या हस्तिनापुर की मर्यादा चली जाएगी? दुर्योधन ने कहा, नहीं, जब तक कर्ण है तब तक हस्तिनापुर की मर्यादा नहीं जा सकती। उसने कर्ण को प्रोत्साहित किया और वह सूर्यपुत्र कर्ण अपने स्थान से उठा, धनुष के पास गया, अपने इष्टदेव को प्रणाम किया, धनुष को प्रणाम किया और हाथ लगाते ही धनुष को उठा लिया। प्रत्यंचा चढ़ाने ही जा रहा था कि आवाज़ आई द्रौपदी की कि मेरी वरमाला किसी सूत पुत्र के गले में नहीं पड़ेगी। ये शब्द सुनते ही विष की तरह कर्ण के सीने में लगे। उसने धनुष वहीं रख दिया और कह दिया कि मैं तो जा रहा हूँ, पर हे कन्या, ये तुम्हारी वरमाला वर का बाट जोहते जोहते मुरझा ही जाएगी। आया, अपने स्थान पर बैठ गया। सारे राजा प्रयत्न कर चुके थे। द्रुपद और धृष्टद्युम्न दोनों हताश हो चुके थे। कौन लक्ष्य भेद करेगा? धृष्टद्युम्न ने कुछ मर्मांतक बातें कही कि यह लगता है कि पृथ्वी वीरों से खाली हो गई है, कोई लक्ष्य भेद नहीं कर पाएगा। धनुर्विद्या क्या समाप्त हो गई भारत से? क्या अर्जुन के लाक्षागृह में जल जान, जल जाने के साथ ही भारत से धनुर्विद्या का लोप हो गया?
तभी युधिष्ठिर ने अनुरोध किया, अपना संदेश भेजा, हमें भी मौका दिया जाए। तो अपनी तरफ से अर्जुन को भेजते हैं। अब अर्जुन पर कृपा तो भगवान की थी ही, और चूंकि वो कृष्ण का मित्र था, भक्त था, और जिस पर कृपा भगवान की हो वो उसके लिए कौन सा कार्य दुष्कर हो सकता है। वह गया, धनुष को एक बार में ही उठाया, प्रत्यंचा चढ़ाया और मछली नीचे की थाली में मछली को देखते हुए सरसंधान किया। सर जाकर करके बाण सीधे मछली की आंख में लगा और मछली नीचे गिर कर आ गई। पूरा दरबार हर्षोल्लास से जय जयकार करने लगा, दुंदुभिया बजने लगी, खुशी का माहौल छा गया। तब धनुष को वहीं पर रख कर, तीर रख करके अर्जुन द्रौपदी के पास जाते हैं और कहते हैं कि देवी, यदि मैंने आपकी शर्त को पूरा करके अपना परीक्षण सिद्ध कर दिया है तो वरमाला मेरे गले में डालने हो तो डालिए। द्रौपदी ने बड़ी ही खुशी से अर्जुन के गले में जयमाला डाल दी। जयमाला पड़ते ही सारे राजा हल्ला मचाने लगे, नहीं जाने देंगे इन ब्राह्मण कुमारों को, नहीं जाने देंगे पांचाली को। युद्ध सा माहौल हो गया। पर जहां भीम हो और अर्जुन हो, कौन क्या कर सकता है। भीम ने वहां एक खंभे को ही उखाड़ लिया गदा के रूप में और सबको लगा करके इस तरह से ढकेला कि सब पीछे जाके गिर गए। फिर दौड़ कर आए, अर्जुन ने सरसंधान किया, सभी भयभीत हो गए। इस तरह से वो राजा असहाय होकर वापस चले गए और द्रौपदी को लेकर के पांचों पांडव अपनी माता कुंती के पास चले आए। इस प्रकार अर्जुन ने अपनी सर्वश्रेष्ठता, सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर का पात्रता का को सिद्ध कर चुके थे और सब लोग मान चुके थे कि सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर अर्जुन है।
यद्यप उनके समय पूरे हो चुके हो चुके थे, उन्हें कोई कुछ कह नहीं सकता था। मित्रों, आपको वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल पर जो सब्सक्राइब हों वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें और कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखिएगा, ताकि गोविंद की कृपा आप पर सदैव बनी रहे।